नमस्कार दोस्तों, क्लास सेवंत महाराश्टेट बोर्ड माथेमेटिक्स, चाप्टर नमबर 6, इंडैसेस, नेक्स्ट जो पॉइंट है, वो है लॉज आफ इंडैसेस, तो एक एक करके हम लॉज जो हैं, वो हम समझेंगे, फर्स्ट लॉज है, मॉल्टिप्लिकेशन आफ इं बेस, मतलब अगर ए और ए, दो नमबर्स का बेस सेम है, और उनके एकक्स्टोनेंट्स, हम इंडैसेस जो हता है, इंडेक्स जो हता है, उसे हम कहते हैं, Exponent Power Index Exponent urrection Power यह तिनो नमबर जाहे हैं वो सेम वही एका Exponent यम है Index भी यम है और Power भी यम है तो अगर दो नमबर में Multiplication है और उनका Base सेम है तो जो indices हैं index है अगर same हो या different हो उनमें addition होती है तो जो base है वो as it is लिखना है एक ही बार और yum और yen इन दोनों की addition करनी है numerator में ये क्यों होता है देखिए अगर 3 raise to power यहाँ पे 2 है और 3 raise to power suppose 4 है तो 3 कितने times multiply होगा 2 times होगा तो 3 कितने times यहाँ पे multiply होगा वो होगा 4 times तो कुल मिला के कितनी times होगा यह 2 और यहाँ के 4 2 plus 4 मतलब 6 times तो 3 raise to power 6 यह 6 आएगा 2 plus 4 इनकी addition करने के बाद तो यह हुआ first rule laws of indices में अब second rule आता है अगर base equal है और division है a raise to power m divided by a raise to power n तो base हमें एक ही बार लिखना है और exponent में subtraction करना m और n में subtraction होगा m minus n कि suppose एक हम example यहाँ पर ले लेते हैं कि suppose 10 raise to power 5 dehyde by 10 raise to power 3 अब 10 raise to power 5 का मतलब division है तो जिससे हमें dehyde करना है वो number हम numerator में लिख सकते हैं और जिससे dehyde करना है वो denominator में लिख सकते हैं अब 10 raise to power 5 है तो 10 into 10 into 10 into 10 into 10 5 times लिखना है divided by 10 into 10 into 10 3 times लिखना है तो एक एक 10 cancel होगा तो यहाँ पर कितने 10 cancel हो जाएंगे 3 10 cancel हो जाएंगे 3 times तो अब जब हमें answer लिखना है तो क्या होगा 10 into 10 10 का square आ जाएगा अब 10 का square कैसे आ गया तो इनके एक्सपुरोंट में हमें subtraction करने होगी 5 minus 3 2 जितने 5 times एक्सपुरोंट है या 5 times 10 है उन में से 3 times cancel हो जाएंगे तो 5 minus 3 2 2 times 10 रहे जाएंगे तो यहाँ पर 10 raise to power 2 answer आ जाएगा थर्ड रूल है देखिए किसी भी नंबर का अगर exponent 0 होता है तो उसका answer 1 आता है फॉर्थ रूल होता है किसी भी नंबर का exponent कोई भी नंबर नहीं है तो उसका नंबर उसका exponent 1 होता है फिप्थ रूल होगा देखिए अगर किसी bracket में दो numbers का multiplication है और इस bracket का exponent यहम है कोई number है तो अब इसे अगर solve करना है तो बॉर्ड मास रूल से पहले हमें multiply solve करना होता है फिर उसके बाद exponent लेकिन यहाँ पर रूल ऐसा बनता है कि multiply करके exponent solve करिए या फिर यम जो exponent है वो यम एका exponent लिखिए अलग से और बी का भी exponent यम अलग से लिखिए और इन दोनों का multiplication करिए तो भी जो answer मिलना है वो ही मिलेगा जो यहाँ पर मिलना है अब इस rule को हम समझ लेते हैं कि suppose 2 into 3 raise to power suppose यहाँ पर 2 है तो पहले multiply करिए 2 into 3 6, 6 का square होगा 36 या फिर 2 का exponent 2 और 3 का भी exponent 2 ले लिजिए 2 का square होगा 4 3 का square होगा 9 9 into 4 36 दोनों ही समय हमें answer वो ही मिल जाएगा जैसे हमने यहाँ पर multiplication के लिए rule लिया है same division के लिए कि अगर suppose A और B इन दो numbers में अगर division है और bracket का exponent M है तो हमें पहले number का exponent A का exponent M लेना है divided by B का भी exponent M लेना है तो पहले division करके फिर exponent ले लिजिए या फिर इन दोनों का exponent लेकर फिर उन में division कर लिजिए answer वो ही आना है दोनों ही समय same आएगा अब और एक rule है अगर A raise to power यम और A raise to power यम का power यन होगा तो क्या करना है थी A raise to power बिस वही लिखना है power का power A raise to power यम है फिर उसी का power यन तो इन दो powers में हमें multiply करना होता है A raise to power यम एंटो यन A raise to power यम एंटो यन A raise to power यम ब्रेकेट रिस तो पावर यन अब यह कैसे आता है दिखिए अगर 2 cube यहाँ पे power 4 होगा तो 2 cube का power 4 है तो 2 cube इन टो 2 cube इन टो 2 cube इन टो 2 cube 2 cube कितने times आ जाएगा 4 times आ जाएगा तो 2, 2, 2, 2 base same है तो हमें base 2 ही लिखना है और जो multiplication का सबसे पहले हमने rule लिया था exponent की addition करनी है तो यह 3 times, 3 times, 3 times, 3 times 3, 4, 12 तो 3 into 4 हमें 12 यहाँ पर मिल जाएगा यह दूसरी मेतर से हम समझते है 2 cube तो 2 को हमें यहाःपर 3 times लिखना है सबस्क्रतोगा 2 को 3 times लिखना है फिर 2-3 times तो किल मिला के कितने 2 होगे 1, 2, 3 यहाँ के 3 यहाँ के 3 यहाँ के 3 यहाँ के 3 3, 4 , 12 तो 2 raise to power 12 answer हमें मिल जाएगा next rule है देखे अगर किसी number का exponent negative है तो हमें इस number का reciprocal लेना है तो a raise to power minus cm is equal to a raise to power plus cm हो जाएगा तो reciprocal लेंगे तो उसका जो exponent है वो negative का positive हो जाएगा या फिर अगर किसी number का exponent positive है numerator में तो उसे हमने अगर denominator में लिखा a raise to power cm is equal to 1 by a raise to power plus का होगा minus sign तो ये दो numbers equal होंगे और ये भी दो numbers equal होंगे तो a raise to power minus cm को हम 1 by a raise to power cm लिख सकते हैं या फिर a raise to power cm को 1 upon a raise to power minus cm लिख सकते हैं और एक rule है a by b raise to power minus cm अगर है अगर exponent minus का हम positive करते हैं तो a by b का हमें reciprocal लेना होता है b by a अगर ये positive number है देखी प्लस यम है तो इसका हमने negative कर लिया b by a का raise परक लेना है तो same way rule है next है अभी practice set 27 तो सबसे पहले हमने जो rule लिया था अगर base equal है a raise to power cm into a raise to power cm और multiplication है तो index में हमें addition करने होती है a raise to power cm प्लस n base एक ही बार लिखिए exponent में addition करिए तो यहाँ पर दिखिए 7 raise to power 4 into 7 square तो base इन दोनों numbers का 7 है exponent में है यहाँ पर multiply होने की वज़े से हम addition करेंगे तो यह होगा 7 raise to power 6 minus 11 raise to power देखिए minus 11 base है तो exponent की addition होगी क्योंकि यहाँ पर multiplication है minus 11 minus 11 base एक ही बार लिखिए और exponent में addition करिए 5 plus 2 यहाँ पर होगा 7 minus 11 raise to power 7 question number 3 देखिए 6 by 7 cube into 6 by 7 raise to power 5 तो 6 by 7, 6 by 7 यह जो fraction है वो base है भी 6 by 7 तो 6 by 7 base as it is लिखना है और 3 और 5 के हमें addition करने हैं तो 3 plus 5 यहाँ पर 8 6 by 7 raise to power 8 minus 3 by 2 raise to power 5 into minus 3 by 2 raise to power 3 मतलब cube तो minus 3 by 2 minus 3 by 2 base as it is लिखना है और exponent में हमें addition करने हैं अब next देखिए A raise to power 16 into A raise to power 7 तो A raise to power 16 और 7 के addition होगी तो A raise to power 23 P by 5 cube into P by 5 raise to power 7 तो P by 5 base as it is लिखना है exponent में addition करना है तो 3 plus 7 तो P by 5 raise to power 3 plus 7 आंसर होगा 10 मतलब P by 5 raise to power 10 हमें ऐसे रीड करना है raise to power P by 5 raise to power 10 पावर मतलब इंडेक्स एक्स्पोनेंट प्राक्टिस से 28 क्वेशन नुम्बर 1 अब सिंप्लिफिकेशन में A raise to power 6 दिएदे बाइ A raise to power 4 अब दोनों नंबर्स का जो बेस है वो इक्वल है A और A तो A raise to power M divided by A raise to power N यह rule यह law हमें यूज़ करना है तो दोनों का बेस जो सेम है वो ही एक ही बार हमें लिखना है और एक्सपोनेंट में हमें सब्ट्रेक्शन करना है A raise to power M minus N A raise to power M divided by A raise to power N is equal to A raise to power M minus N तो अब दिखे A raise to power A base सेम है तो A हमने लिखाया एक्सपोनेंट में सब्ट्रेक्शन होगा 6 minus 4 तो A raise to power 2 M raise to power 5 divided by M raise to power 8 तो M raise to power 5 minus 8 तो M raise to power 5 minus 8 अब देखे 5 का sign plus और 8 का negative minus तो अलग-अलग sign है तो यहाँ पे सब्ट्रेक्शन होगा 8 से 5 सब्ट्रेक्शन होगा 8 minus 5 3 और greater number का sign minus तो Y raise to power minus 3 अब P raise to power P, P base same है, division है तो 3 minus 13 तो same 13 minus 3 10 greater number का sign minus P raise to power minus 10 लिखना है से ऐसे है P raise to power minus 10 X, X, base same division तो 10 minus 10 exponent में सब्ट्रेक्शन तो X raise to power 10 minus 10 0 किसी भी number का 0 exponent होता है तो उसकी value जो होगी वो होगी 1 यह rule हमने पहले ले लिया है question number 2 है find the value अब हमें simplify करके value find करने है तो देखिए minus 7 का power 10 है divided by minus 7 raise to power 12 minus 7 raise to power 12 divided by minus 7 raise to power 12 तो अब division है बेस दोनों का सेम है numbers का तो rule यूज कर लीजे A raise to power 10 divided by A raise to power 10 A raise to power 10 minus 10 exponent में सब्ट्रेक्शन होगा तो minus 7 raise to power 12 minus यहाँ पे भी exponent 12 तो minus 7 base जो है वो सेम लिखना as it is 12 से 12 सब्ट्रेट करना है 12 minus 12 तो minus 7 raise to power 0 answer है में मिल जाएगा 1 किसी भी number का exponent अगर 0 है तो उसका answer होता है 1 तो next question है 7 raise to power 5 divided by 7 cube तो 7 raise to power base सेम है division है तो exponent में सब्ट्रेक्शन होगा 5 minus 3 तो 7 raise to power 5 minus 3 होगा 2 7 का स्क्वेर होगा 49 7 into 7 2 times multiply करना है अब तर्ड क्वेशन है 4 upon 5 bracket cube divided by 4 upon 5 square तो base 4 upon 5 4 upon 5 as it is as it is तर्ड करना है और यहां पर division है तो exponent में सब्ट्रेक्शन होगा 4 raise to power 7 minus 5 तो 4 raise to power 7 minus 5 होगा 2 4 का स्क्वेर होता है 16 तो answer होगा 16 तो इस वीडियो में हम इतना ही लेंगे अभी मतलब इतना ही होगा अभी नेक्स्ट जो वीडियो होगा उसमें हम प्रैक्टिस से 29 स्वाल करेंगे जो हमने रूल लिया है A raise to power 7 bracket raise to power 7 वो रूल यूज़ करके नेक्स्ट प्रैक्टिस से 29 में कोशन हमें स्वाल करना है तो आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद